ते आन देन जोग बहुत जरूरी कामदियां गला नमबर एक प्याज दे टुकडे नू कटन तो बाद ओजहरीला हो यंदा है अते अगले दिन वर्तन ते फूड पोईजनिंग कार सकदा है इसलई हमेशा प्याज नू खान समें ही कटो नमबर दो गाहां ते दोदो तो बने देसी के ओदियां दोदो बुंदा रोजाना राद नू सोन समें अपने नाक वेच पाओ कोछ ही दिना वेच कराडे वजने बांदो यानगे अते और कई परकार दे रोगां तो भी मुक्ती मिलेगी नमबर तिन जिनना लोकानू पैराँ पार बैठ हन दी आदत उन दी है ओ लम्मे समें तक जवान रहें दे हन क्योंकि पैराँ पार बैठ हन नाल साडे शरीर दे मुलादार चक्कर उते दबा पेंदा है नमबर चार वालानू आवला कलोंजी या मेथी दे पाणी नाल तो वो इस नाल तो हाडे वाल संगने काले आते मुलाएमों जानगे नमबर पांज दही दी करीम चहरे ते लगाउन नाल रंग निखरदा है आते चुरियावी काटों लग दिया हन नमबर शे निमबूदियां कोज भूंदां पाणी वेच मिला के उस पाणी नाल इशनान करो इस नाल शरीर वेच ठंड़क महसूस होवेगी नमबर साथ जिननानू पत्थरी दी समस्या है ओ पालक बैंगन टमाटर खीरा जंक फूड डबा बंद पोजन दा सेवन काट करो नमबर आठ सिर्दी मालिश करन नाल बलगम दूरुन दी है नमबर नो रादनू वारबार पे शाब आउना शूकर दी समस्या भी हो सकती है नमबर दास फटे बुलना थे मलाई लगाउन नाल बुल मलाई वांग नरम हो जन्दे हन नमबर ग्यारा पेट वेच गैस यां गर्मी होवे तब दी ना खाओ नमबर बारा खांसी याथे काफ दी समस्या हों थे शलगम नुकट के पाणी वेच उबालो अथे पाणी कोसा करके पी लो खांसी जुकाम अथे काफ ठीक हो जावेगा नमबर तेरा रोदाना अद्धा चमचा आमला पौडर वेच चुटकी पर हल्दी मिला के गर्म पाणी ना लेंते खून साफ हुंदा है